Hey guys, welcome to OnlineTyari. आज हम डिस्कस करेंगे July 4th वीक के Current Affairs को। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय रेलवे दुनिया की पहली डबल स्टेक कंटेनर विद्युतीकृत रेल सुरंग का निर्माण किस राज्य में कर रही है? तो सबसे पहले तो इस टनल का निर्माण जो है वो इंडियन रेलवे के द्वारा किया जा रहा है और ये दुनिया की इस तरह की पहली रेल टनल होगी। किस तरह की? तो सबसे पहला तो है कि ये डबल स्टेक कंटेनर टनल होगी, यानी कि इस टनल को इस तरह से बनाया जा रहा है कि जिसमें से डबल स्टेक कंटेनर ट्रेन भी गुजर सके। साथ ही साथ दूसरी चीज़ ये इंपॉर्टेंट है कि ये टनल जो है ये पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड रेल टनल होगी और ये दुनिया में इस तरह की पहली रेल टनल होगी, यानी कि ये डबल स्टेक कंटेनर भी टनल होगी और इलेक्ट्रीफाइड रेल टनल भी होगी। तो इस टनल का निर्माण कहाँ पे किया जा रहा है? इस टनल का निर्माण किया जा रहा है Haryana में। वैसे टनल को पूरी तरह से बनाया जा चुका है, लेकिन टनल में इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य हो या फिर पटरी बिछाने का काम हो, ये सब जो है वो एक साल के भीतर भीतर पूरा हो जाएगा। और इस टनल का निर्माण जो है ये अरावली रेंज के थ्रू किया गया है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, Haryana में ये टनल कहाँ पे बनाया गया है? सोहना में, जो कि एक टाउन है गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the India way strategy for an uncertain world, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक लिखी गई है external affairs minister S Jaishankar ji के द्वारा, यानी कि सुब्रमण्यम जयशंकर जी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। और इन्होंने इस बुक में क्या कहा है? तो इन्होंने कहा है कि भारत को एक ऐसे क्षेत्र में प्रभाव हासिल करने के लिए दृढ़ता से संघर्ष कर, करना पड़ा है और जो इससे पहले और अधिक आसानी से किया सकता है, यानी कि पास्ट में। और इसके लिए उन्होंने विदेश नीति में पास्ट में हुए तीन बड़ी गलतियों का जिक्र किया है, थ्री मेजर बर्डन्स का जिक्र किया है। वो क्या क्या जिक्र है? सबसे पहले तो ये बुक जो है रिलीज कब होगी? तो सात सितंबर को ये बुक रिलीज होगी। और तीन बड़ी गलतियों के बारे में उन्होंने बताया। तो सबसे पहले सबसे पहली गलती जो है, बड़ी गलती वो क्या थी? नाइनटीन फोर्टी सेवन का पार्टीशन। उन्होंने कहा है कि जिसने देश को डेमोग्राफिकली और पॉलिटिकली छोटा कर दिया, इसलिए चीन को जो एशिया में जो स्पेस दिया जाता है वो इंडिया को नहीं दिया गया। फिर है कि जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में देरी की गई, जहां पे चाइना ने जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स दस पंद्रह साल पहले कर लिए वो हम आज कर रहे हैं, तो ये बड़ी गलती थी। साथ ही साथ जो तीसरा जो तीसरी जो बड़ी गलती थी वो थी परमाणु विकल्प का इंतजार, लंबा इंतजार, जिसके परिणामस्वरूप भारत को इस क्षेत्र में प्रभाव बढ़ाने के लिए पराक्रम के साथ संघर्ष करना पड़ा, जो पास्ट में आसानी से किया सकता है। यानी कि पास्ट में हमारी विदेश नीति जो है वो सही नहीं रही और हम इसको और भी अच्छा कर सकते थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किस राज्य में होगा? तो फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन सबसे पहले तो दो हज़ार इक्कीस में होगा और इसका जो आयोजन जो है वो किस राज्य में होगा? तो ये होगा Haryana में ही, और Haryana के पंचकुला में इसका आयोजन किया जाएगा। और इसका आयोजन टोक्यो ओलंपिक्स के बाद खेला जाएगा, यानी कि सितंबर में इसका आयोजन होगा, फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला यानी कि हनी टेस्टिंग लेबोरेटरी किस राज्य में स्थापित की गई है? तो ये भारत की पहली हनी टेस्टिंग लेबोरेटरी होगी, इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसका जो है इस इसकी स्थापना जो है की गई है वो गुजरात में, और गुजरात में कहाँ पे? तो आनंद डिस्ट्रिक्ट में, गुजरात में आनंद डिस्ट्रिक्ट है वहीं पे इसका, इसकी स्थापना की गई है। और इससे क्या हुआ कि हनी के एक्सपोर्ट में, उसकी क्वालिटी इंप्रूव करने में और एक्सपोर्ट में बढ़ोतरी आएगी और साथ ही साथ किसान को अच्छे रेट्स भी मिल सकेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे ये किस दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे ये हर एक साल 28 जुलाई को मनाया जाता है। और इस बार इसका थीम क्या था? तो hepatitis free future, hepatitis free future ये 28 जुलाई को ही क्यों मनाया जाता है, चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो ये 28 जुलाई को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन डॉक्टर बैरुक ब्लमबर्ग का की बर्थ एनिवर्सरी होती है और इन्हें नोबेल, ये नोबेल प्राइज़ विजेता भी थे। साथ ही साथ डॉक्टर बैरुच ब्लमबर्ग जो हैं इन्होंने ही हेपेटाइटिस बी वायरस की खोज की थी और इन्होंने एक डायग्नोस्टिक टेस्ट यानी कि जो टेस्ट होता है, जो टेस्ट होता है कि आपका अगर या फिर मेरा किसी का भी टेस्ट हुआ होगा कि इसे हेपेटाइटिस बी है या फिर सी है, तो इन्होंने एक तो टेस्ट भी डेवलप किया और साथ ही साथ इन्होंने इस वायरस के लिए वैक्सीन भी डेवलप किया। हेपेटाइटिस बी वायरस की खोज भी की इन्होंने, हेपेटाइटिस बी के बारे में पता करने के लिए टेस्ट भी डेवलप किया, साथ ही साथ इन्होंने हेपेटाइटिस बी वायरस से निपटने के लिए वैक्सीन की भी खोज की। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, इनका नाम है डॉक्टर बैरुच ब्लमबर्ग। तो ये स्टैटिक जीके से भी क्वेश्चन इस तरह से पूछा सकता है, इसलिए 28 जुलाई को हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है। फिर इसके बाद यहाँ पे आप ये जान सकते हैं कि हेपेटाइटिस जो है बीमारी जो है ये एक लीवर संबंधी बीमारी होती है, यानी लीवर में इन्फ्लेशन यानी कि सूजन हो जाता है। और हेपेटाइटिस बी जो है ये पांच तरह का होता है, A B C D E. और हेपेटाइटिस बी और सी जो है ये मोस्ट कॉमन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हेपेटाइटिस बी और सी से हर एक साल जो है वो अभी 325 मिलियन लोग जो हैं इसके साथ जी रहे हैं हेपेटाइटिस बी और सी से। और साथ ही साथ हेपेटाइटिस बी से हर एक साल 9 लाख लोगों की जान जाती है और हेपेटाइटिस बी और सी दोनों से 13 लाख लोगों की जान जाती है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और पूरे वर्ल्ड में जो है हेपेटाइटिस बी से 10% लोग जूझ रहे हैं और हेपेटाइटिस सी से 19% लोग जूझ रहे हैं। तो हेपेटाइटिस का जो वैक्सीन जो है ये बहुत ही ज़रूरी है और ये जन्म के समय सभी को ले लेना चाहिए। बच्चे हो अगर, मतलब जागरूक होना चाहिए वैक्सीन के प्रति। जैसे कि अभी देखिए कोविड नाइन्टीन है तो वैक्सीन आएगा, वैक्सीन आएगा, कब आएगा, कब आएगा। ये वैक्सीन जब तक नहीं आता है तब तक हम इस बीमारी को ख़त्म नहीं कर सकते हैं। कोविड के बारे में अभी मैं बात कर रहा हूँ।
तो ये लक्ष्य रखा गया है कि 2030 तक जो है हेपेटाइटिस बी को भी, यानी कि हेपेटाइटिस की जितनी तरह की बीमारी होती है हेपेटाइटिस बी, ए, सी, इसको ख़त्म कर लिया जाए, यानी कि वैक्सीनेशन का कार्य जो है वो जोरों पे चले। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, इसलिए वैक्सीन ज़रूर लगाना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कारगिल विजय दिवस ये किस दिन मनाया जाता है? तो कारगिल विजय दिवस ये हर एक साल 26 जुलाई को मनाया जाता है और इस बार जो है 21वां कारगिल विजय दिवस मनाया गया और कारगिल वार जो हुआ था वो 1999 में हुआ था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत ने किस देश को 10 ब्रॉड गेज डीजल इंजन दिए हैं? ब्रॉड गेज डीजल इंजन कहने का मतलब है कि जो डीजल इंजन जो दिया है, ब्रॉड गेज का जो, जो चौड़ाई है वो कितनी होती है? 1.67 मीटर। बहुत बार स्टैटिक जीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। तो ये किस देश को ये लोकोमोटिव्स डीजल इंजन दिए गए हैं? तो ये दिया गया है बांग्लादेश को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत ने उत्तर कोरिया को यानी कि नॉर्थ कोरिया को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की चिकित्सा सहायता प्रदान की है? तो ये अभी हाल ही में भारत ने नौ नॉर्थ कोरिया को ये चिकित्सा सहायता प्रदान की है और कितने मिलियन डॉलर की? तो एक मिलियन डॉलर की। अभी आप सोच रहे होंगे कि नॉर्थ कोरिया तो पूरी तरह से आइसोलेटेड कंट्री है, इसे इंडिया के द्वारा भी मदद किया गया। तो जी हाँ, इंडिया ही, इंडिया बहुत सारे, बहुत सारे कम कंट्री में से भी इंडिया आता है जिसका जो एम्बेसी है वो नॉर्थ कोरिया में है और नॉर्थ कोरिया का एम्बेसी जो है वो दिल्ली में है। तो इंडिया बहुत कम कंट्री में से आता है जिसका एम्बेसी नॉर्थ कोरिया में है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। और ये जो एक मिलियन डॉलर कहने का मतलब करीब साढ़े सात करोड़ रुपए के मेडिसिन दिए गए और कौन से मेडिसिन? तो एंटी ट्यूबरक्लोसिस मेडिसिन। और ये असिस्टेंस जो है India ambassador to North Korea Atul Malhari Gotsurve ने दिए, वहाँ के जो, जो भी कर्मचारी थे नॉर्थ कोरिया में उन्हें। साथ ही साथ ये असिस्टेंस डब्ल्यू एच ओ के, डब्ल्यू एच ओ के एंटी ट्यूबरकुलोसिस प्रोग्राम के तहत दिए गए हैं। और नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है? तो प्योंगयांग। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 500 टेस्ट विकेट लेने वाले सातवें गेंदबाज, गेंदबाज कौन बने? तो 500 विकेट लेने वाले सातवें टेस्ट गेंदबाज बन गए हैं, इनका नाम है स्टुअर्ट ब्रॉड। स्टुअर्ट ब्रॉड और ये इंग्लैंड के बॉलर हैं, साथ ही साथ ये पेशर हैं यानी कि फास्ट बॉलर हैं, चौथे फास्ट बॉलर बने हैं ये और आई थिंक दूसरे इंग्लैंड के बॉलर बने हैं। तो पाँच सौवां टेस्ट विकेट जो है इन्होंने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ लिया 140वें टेस्ट मैच में। तो सबसे ज़्यादा जो टेस्ट विकेट लेने का जो रिकॉर्ड है वो किसके नाम पे है? मुथैया मुरलीधरन के नाम पे। 800 विकेट। दूसरे नंबर पे शेन वॉर्न आते हैं 708 विकेट और तीसरे नंबर पे अनिल कुंबले, यानी कि तीनों जो टॉप पे हैं वो ये सारे स्पिनर ही हैं, 619 विकेट अनिल कुंबले जी के द्वारा।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नई दिल्ली में लॉकडाउन के दौरान किस गैस में 70 परसेंट से अधिक की गिरावट देखी गई है? तो नई दिल्ली में जो लॉकडाउन है, पूरे वर्ल्ड में एक तरह से लॉकडाउन है और इंडिया में भी लॉकडाउन है, तो नई दिल्ली में जो है लॉकडाउन जो किया गया था तो इसमें नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में 70 परसेंट से ज़्यादा की कमी देखी गई, क्योंकि सारी फैक्ट्रियां बंद थी, जो गाड़ी जो चलते थे, जितने गाड़ी चलते थे वो पूरी तरह से समझिए कट डाउन हो गए थे, तो इसलिए 70 परसेंट से ज़्यादा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की कमी देखी गई और ये यूएन के द्वारा कहा गया। फिर नेक्स्ट फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री के नए निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रधानमंत्री के नए निजी सचिव के रूप में नियुक्त किए गए, इनका नाम है हार्दिक शाह। वैसे इनका पूरा नाम तो है हार्दिक सतीश चंद्र शाह, लेकिन आपको अगर खोजिएगा तो डायरेक्ट हार्दिक शाह ही मिलेगा। और इन्हें किनके स्थान पर रिप्लेस किया गया है? तो इन्हें राजीव टोपनो जी के स्थान पर रिप्लेस किया गया है। तो राजीव टोपनो जी कहाँ चले गए? ये वर्ल्ड बैंक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के सीनियर एडवाइजर नियुक्त किए गए हैं राजीव टोपनो जी, इसीलिए हार्दिक शाह जी को प्रधानमंत्री का प्राइवेट सेक्रेटरी अपॉइंट किया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रखा गया है? तो ये तो सभी को पता चल ही गया होगा अब कि एचआरडी मिनिस्ट्री का नाम बदलकर अब एजुकेशन मिनिस्ट्री कर दिया गया है। तो एचआरडी मिनिस्टर पहले कौन थे, यानी कि अभी भी अभी भी वही हैं, रमेश पोखरियाल निशंक। देखिए अभी हाल ही में नई शिक्षा नीति लागू की गई है, नई शिक्षा सॉरी नई शिक्षा नीति को मंजूरी दे दी गई है कैबिनेट के द्वारा। इसे अभी लागू नहीं किया गया, इसे लागू किया जाएगा। तो अभी तो कोविड नाइन्टीन ही चल रहा है, तो अभी ना स्कूल खुले हैं ना कॉलेज खुले हैं, तो इसे लागू किया जाएगा। लेकिन इसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी को मंजूरी दे दी गई है कैबिनेट के द्वारा। और इससे पहले जो पॉलिसी जो आई थी एजुकेशन पॉलिसी, वो 1968 में आई थी और लेटेस्ट 1986 में आई थी, यानी कि ये तीसरी एजुकेशन पॉलिसी है जो कि 2020 में आई है। अब क्या है नई शिक्षा नीति में क्या है कि अब गवर्नमेंट स्कूल में जो प्री प्राइमरी भी होगा, यानी कि गवर्नमेंट स्कूल में पहले क्या होता था, वन क्लास से स्टार्ट होता था, लेकिन अब गवर्नमेंट स्कूल में भी प्री प्राइमरी होगा, यानी कि नर्सरी और एलकेजी यूकेजी जो भी हो। तो और साथ ही साथ अब जो स्टूडेंट हैं वो अब भी बोर्ड तो अब भी होगा, बोर्ड अब भी होगा, लेकिन टेन प्लस टू का सिस्टम ख़त्म कर दिया गया है। अब टेन प्लस टू का सिस्टम बहुत लग, बहुत लोग जब सुनते हैं तो उन्हें लगता है कि बोर्ड होगा ही नहीं। नहीं, बोर्ड होगा, लेकिन टेन प्लस टू का सिस्टम ख़त्म कर दिया है। अब क्या कर दिया गया है, five plus three plus three plus four का सिस्टम कर दिया गया है। और अब जो है नाइन्थ क्लास में ही स्टूडेंट जो है, जैसे कि एलेवेंथ क्लास में जाते थे तब स्टूडेंट सब्जेक्ट चुनते थे, लेकिन अब नाइन्थ क्लास में भी स्टूडेंट सब्जेक्ट ले सकते हैं।
तो इसके बारे में अभी हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में हम यहाँ पे ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि यही आधे घंटे का क्लास हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने किस देश को आपातकालीन वित्तीय सहायता के रूप में 4.3 बिलियन अमेरिकी डॉलर की मंजूरी दी है। तो अभी हाल ही में आईएमएफ ने साउथ अफ्रीका को 4.3 बिलियन अमेरिकी डॉलर की मंजूरी दी है और ये आईएमएफ के द्वारा पहली बार ऐसा इतना बड़ा अमाउंट और इस तरह का अमाउंट जो है वो साउथ अफ्रीका को दिया जा रहा है। तो इसलिए ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट हो जाता है और इतनी बड़ी रकम, क्योंकि साउथ को साउथ अफ्रीका जो है ये साउथ अफ्रीका में जो है सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन से जूझ रहा है। अगर मैं अभी 2 अगस्त को ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी जो है वहाँ पे कोविड नाइन्टीन के करीब 5 लाख केस हैं। तो इसलिए कोविड नाइन्टीन से बहुत बुरी तरह से जूझ रहा है और वहाँ पे हेल्थ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और साथ ही साथ इकोनॉमी दोनों पर ये पैसे खर्च किए जाएंगे। आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी में। और आईएमएफ की जो एमडी हैं वो कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि quest the quest for restoring financial stability in India, ये इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक लिखी गई है माइक सॉरी विरल वी आचार्य के द्वारा, विरल वी आचार्य जी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। और ये कौन है विरल वी आचार्य? तो ये आरबीआई के फॉर्मर डिप्टी गवर्नर हैं। तो इन्होंने जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कैसे आएगी इंडिया में, Banking सुधार के बारे में इन्होंने बात की है इस पुस्तक में। तो ये इस पुस्तक का नाम ध्यान में रखिएगा। देखिए बुक्स एंड ऑथर से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन तो होते ही है एग्जाम में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्यूनीशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ट्यूनीशिया जो है के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं, इनका नाम है हिचेम मेचिची, हिचेम मेचिची। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? इन्होंने एलिस फैकफैक का स्थान लिया है, एलिस फैकफैक का स्थान लिया है और अब नए प्रधानमंत्री बने हैं हिचेम मेचिची। तो और जो ट्यूनीशिया के जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? कायस सैद, कायस सैद। और ट्यूनीशिया की कैपिटल है ट्यूनिस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गवर्नमेंट ने जॉब पोर्टल को लॉन्च किया है जिसका नाम है रोजगार बाजार, यानी कि एक जॉब पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है रोजगार बाजार और ये जॉब ढूंढने में मदद करेगी। तो इस ये जो लॉन्च किया गया है ये किया गया दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा और इसमें कहा जाता है कि 2 लाख से ज़्यादा लोगों ने रजिस्टर्ड भी कर लिया।
और साथ ही साथ हम दिल्ली गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा ही 16.7 जो पहले जो लिया जाता था डीजल पे वैट वो 30 परसेंट था, तो इसे घटाकर कितना कर दिया है, 16.75 कर दिया है, यानी कि करीब करीब आठ साढ़े आठ रुपये जो है वो डीजल के प्राइस पे कमी कर दी गई है। तो ये दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा ये निर्णय लिया गया है। और दिल्ली गवर्नमेंट का जो है रिकवरी रेट जो है कोविड नाइन्टीन के लिए वो भी सबसे अच्छा है, अप्रॉक्स 90 परसेंट रिकवरी रेट है दिल्ली में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस स्टेट ने गोधन न्याय योजना को लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने गोधन न्याय स्कीम को, न्याय योजना को लॉन्च किया है। और इस योजना के तहत बेसिकली क्या होगा कि सरकार जो है पशुपालकों से दो रुपए किलो की दर से गाय के गोबर को खरीदेगी, जिससे खाद बनाने का उपयोग किया जाएगा और फिर बहुत सारे इसके खा गोबर के उपयोग होते हैं। तो गोधन न्याय योजना, बस आप ये ध्यान रखिए कि किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया, छत्तीसगढ़ के द्वारा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Indian Overseas Bank IOB bank के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नए सीईओ और एमडी नियुक्त किए गए हैं पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता, पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता, और इन्होंने स्थान लिया है कर्णम शेखर जी का। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? चेन्नई में है, ये ध्यान रखिएगा। फिर वहीं पे आप ऑप्शन नंबर सी में जो देख रहे हैं अंजनी कुमार, तो ये आप कहीं पे लिख लीजिएगा, इन्हें मॉरिशियना का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। भारत का भारत के एम्बेसडर होंगे मॉरिशियना में अंजनी कुमार जी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कौन सी स्पेस एजेंसी एस्ट्रोस मिशन लॉन्च करेगी स्ट्रेटोस्फीयर में? तो इस स्पेस एजेंसी का नाम है नासा। और ये मिशन कब लॉन्च किया जाएगा? तो 2023 में, यानी दिसंबर 2023 में इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा। और ये मिशन खास इसलिए है क्योंकि ये मिशन जो है एक बैलून में भेजा जाएगा। फुटबॉल फुटबॉल स्टेडियम साइज का एक बैलून होगा और उसमें एक टेलीस्कोप भेजा जाएगा ढाई मीटर का। और कहाँ से भेजा जाएगा? तो अंटार्कटिका से भेजा जाएगा दिसंबर 2023 में। सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो जान लेते हैं। तो एस्ट्रोस का जो पूरा फुल फॉर्म है वो ये क्या है? Astrophysics stratospheric telescope for high spectral resolution observation at sub millimetre wavelengths. और ये जो टेलीस्कोप है ये तीन वीक तक रहेगा स्ट्रेटोस्फेयर में। तो सबसे पहले तो जो ये हम बात कर रहे हैं अर्थ के एटमॉस्फेयर के बारे में, तो अर्थ में पांच तरह के एटमॉस्फेयर हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। और जो स्ट्रेटोस्फेयर जो है ये सेकेंड लेयर है, यानी कि सेकेंड लेयर जो पन बारह से पचास किलोमीटर के बीच ये लेयर आती है इस अर्थ के एटमॉस्फेयर में।
और इसका फुल फॉर्म भी मैंने आपको बता दिया। और ये तीन वीक तक रहेगा स्ट्रेटोस्फेयर में और इसे अंटार्कटिका से लॉन्च किया जाएगा। ये क्या एब्जॉर्ब करेगी? ये क्या एब्जॉर्ब करेगी? तो एस्ट्रो एस्ट्रोस मिशन जो है ये इंफ्रा इंफ्रारेड लाइट और उसके वेवलेंथ को ऑब्जर्व करेगी, जो कि जो ह्यूमन आई से जो विजुअल है उससे ज़्यादा बड़ा है और उसके बारे में जानेगी, क्योंकि जो भी वेवलेंथ जो है वो रुक जाती है, जो उसके बारे में ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिल पाती है। स्टार्स के बारे में, बहुत चीज़ों के बारे में हमें जानकारी नहीं मिल पाती है और वो रुक जाती है कहाँ पे? तो स्ट्रेटोस्फेयर में, इसलिए वहाँ तक इसको भेजा जाएगा इस टेलीस्कोप को, इस मिशन को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूस ने किस देश को 400 एस फोर हंड्रेड सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल की डिलीवरी निलंबित निलंबित कर दी है, यानी कि उसकी आपूर्ति पर रोक लगा दी है, उसकी आपूर्ति को सस्पेंड कर दिया है। तो अभी हाल ही में रशिया ने चाइना को जो एस फोर हंड्रेड दिया जाना था उसके आपूर्ति पर रोक लगा दिया है। वैसे अभी कुछ क्लियरली नहीं किया कहा गया है कि क्यों रोक लगाया गया है, लेकिन चाइना बोल रहा है कि ये कोविड नाइन्टीन के कारण रोक है। वैसे अगर कोविड नाइन्टीन के कारण रोक होती तो इंडिया पे भी, इंडिया का भी जो है एस फोर हंड्रेड मिसाइल जो है वो डिले हो जाता है, लेकिन इंडिया का मिसाइल टाइम पे पहुंचेगा और चाइना का मिसाइल नहीं पहुंच रहा है। क्यों? क्योंकि रशिया के में ये बात चल रही है कि चाइना जो है क्या करता है, उसका क्लोन बना लेता है मिसाइल का और जासूसी कर रहा है, तो जासूसी के कुछ आरोप लगे हैं, इसीलिए ये इसको सस्पेंड किया गया है फ़िलहाल के लिए। और रूस का जो एस फोर हंड्रेड जो सरफेस टू एयर मिसाइल है ये किस किस देश के पास है? तो चाइना के पास है और टर्की के पास है, और तीसरे होंगे हम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हामेद बाकायको को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो हामेद बाकायको का आइवोरी कोस्ट का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। आपको अगर पता हो तो आइवोरी कोस्ट के प्रधानमंत्री पहले कौन थे? अमाडो गॉन कॉलीबैली, जिनका कि निधन हो गया, इसीलिए हामेद बाकायको का को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। ये पहले डिफेंस मिनिस्टर थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के पूर्व राष्ट्रपति ली तेंग हुई का निधन हो गया? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये किस देश के राष्ट्रपति थे? ये थे ताइवान के राष्ट्रपति, ताइवान के राष्ट्रपति थे और ये ताइवान के पहले इलेक्टेड प्रेसिडेंट भी हैं, माने भी जाते हैं। और इन्होंने कहा जाता है कि ताइवान में डेमोक्रेसी, लोकतंत्र की नींव रखी थी, इसीलिए इन्हें ताइवान के लोकतंत्र का जनक कहा जाता है। और ये 1988 से 2000 तक प्रेसिडेंट थे ताइवान के। और अभी प्रेसिडेंट कौन है? तो अभी हैं ताई इंग वेन, ताई इंग वेन.
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी कंपनी अपने बाजार मूल्य के साथ दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है? तो अभी हाल ही में एप्पल जो है सऊदी अरामको को पीछे छोड़कर बाजार मूल्य के साथ यानी कि मार्केट वैल्यूअल वैल्यू के साथ दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। और एप्पल का मार्केट वैल्यू जो है वो कितना हो गया? ये हो गया 1.817 ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू। और वहीं पे सऊदी अरामको का मार्केट वैल्यू कितना हो गया? 1.76 ट्रिलियन डॉलर। लेकिन अभी भी आईपीओ इकट्ठा करने में सऊदी अरामको टॉप पे है। तो चलिए अब तीन चार न्यूज़ है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, और न्यूज़ भी जो जितने सारे हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। तो सबसे पहला न्यूज़ है कि तुर्क Turkmenistan gets observer status in World Trade Organization. तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, डब्ल्यूटीओ के द्वारा जो है तुर्कमेनिस्तान को ऑब्जर्वर स्टेट, स्टेटस का दर्जा दिया गया है और ये 25वां ऑब्जर्वर कंट्री होगा, तो ये ध्यान रखिएगा। और इससे तुर्कमेनिस्तान को देश की अर्थव्यवस्था को विकसित करने में, विदेशी निवेश को बढ़ाने में और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधों को विकसित करने में मदद मिलेगी, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। फिर नेक्स्ट न्यूज़ है और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है कि fast first five Rafale jets land at Ambala air force. तो ये तो सभी को पता है कि अम्बाला एयरफोर्स में आ चुका है। कितने रफेल आए हैं? तो पाँच रफेल आए हैं। तो ये जानना जरूरी है कि रफेल जो है ये किस कंपनी के द्वारा बनाया गया है? तो एक फ्रेंच कंपनी के द्वारा बनाया गया है जिस कंपनी का नाम है डसॉल्ट। डसॉल्ट ये सुपर इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। फिर एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा कि टोटल जो डील जो हुआ है ये उनसठ हज़ार करोड़ रुपए का ये डील हुआ है 2016 में, एनडीए गवर्नमेंट थी उस समय। और ये जो है इसमें 36 प्लेन हम छत्तीस राफेल जेट्स हम खरीद रहे हैं, जिसमें से पाँच की डिलीवरी पूरी हो गई है। फिर नेक्स्ट न्यूज़ है कि ADB signs dollar 200 million financing deal with Reliance for power plant in Bangladesh. तो रिलायंस जो है पावर प्लांट लगा रहा है बांग्लादेश में और 718 मेगावाट का ये पावर प्लांट होगा। साथ ही साथ इसके लिए रिलायंस ने एडीबी के साथ एक समझौता समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। और यहाँ पर आप देखते हैं combined cycle power plant is a relatively more efficient way of producing electricity. It uses both a gas and steam turbine together to produce up to 50% more electricity from the same fuel than a traditional simple cycle plant. तो इसलिए साइकिल प्लांट जो है ये जो प्ला ये जो बन रहा है L N G and power limited जो पावर प्लांट जो बन रही है ये इम्पॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखिएगा।
फिर नेक्स्ट न्यूज़ है कि ministry of earth sciences launches mobile app, जिसका नाम रखा गया है मौसम फॉर I am D, यानी कि इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए ये मौसम ऐप लॉन्च किया गया है और ये I am D के फाउंडेशन डे पर ये लॉन्च किया गया। तो ये ध्यान रखिएगा। और ये बहुत ही लूसिड मैनर में सभी फार्मर्स को और आम इंसान को बताएगा जो भी मौसम के बारे में जानकारियाँ होंगी। तो ये वीडियो का अंत। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल OnlineTyari को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।